तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि बोर्ड के पेपर में हम लोगों को Blue Pen, Black Pen या कोई और कलर के pen में से कौन से कलर के pen use करने चाहिए और कौन से नहीं, Gell Pen और Ball Pen में से कौन सा pen use करना चाहिए और कौन सा नहीं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बातें करेंगे, कुछ प्रूफ के साथ आए हैं, कुछ फोन कॉल्स के साथ आए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एंड तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहला सवाल यहाँ पे उठता है कि हम लोगों को बोर्ड के पेपर में कौन से कलर का pen use करना अलाउड है और कौन सा नहीं है। अब ये वीडियो बनाने का कारण क्या है, क्योंकि मेरे डीएम्स में बहुत सारे मैसेजेस थे जब मैंने कल आपको बेस्ट ऑफ लक विश किया और मैंने सुबह उठ के देखा कि इतने सारे मैसेजेस है रिगार्डिंग कि पेपर को प्रेजेंटेबल कैसे बनाएं। कोई कह रहा है Blue Pen use कर सकते हैं, कोई कह रहा है Black Pen use कर सकते हैं, कोई कह रहा है कोई भी कलर का pen use कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये डिसाइड कर, डिसाइड मतलब ये आपको पता होना चाहिए, पता ही होगा कि आप कौन से, अ, बोर्ड के, अ, बच्चे हैं। अगर आप CBSE board के लिए हैं, अगर आप ICSE board के हैं और अगर आप State Board के लिए, तो आपके लिए जो गाइडलाइंस हैं वो अलग-अलग हैं और State Board में हर एक स्टेट की गाइडलाइंस अलग हो सकती है। अब यहाँ पे अगर हम लोग मेजरली बात करें CBSE board और ICSE board की, जिनके ऊपर हमारे पास स्पेसिफिक गाइडलाइंस अवेलेबल है। अगर हम लोग बात करें CBSE board जिनके एग्जाम्स चल रहे हैं, तो देखो पहली बात तो अगर आपको दिख रहा हो यहाँ पे लिखा हुआ है C B S E dot G O V dot in, यानी वहीं से मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया है। वहां पे उन्होंने कुछ मोस्ट, अ, आस्क्ड क्वेश्चंस का एक सेक्शन बना रखा है, उसमें को-, जिनके आंसर उन्होंने खुद दिए हैं। तो एक बच्चा एक सवाल पूछता है कि क्या मैं पेपर के अंदर वाइटनर यूज कर सकता हूं और क्या मैं Gell Pen use कर सकता हूं। अब आप कहोगे अभी तो हम बात कर रहे थे, अ, अ, कलर ऑफ the pen के बारे में, तो इसका आंसर एक बार ही पढ़िए क्या लिखा हुआ है कि use of whitener is not permitted. सबसे पहली बात तो वाइटनर जो है, यानी जिसको आप फ्लूइड भी कहते हो, ये यूज करना बोर्ड के पेपर में अलाउड नहीं है। अगर कहीं पे गलती हो जाती है तो बहुत प्यार से आराम से उसे काट देना है। लेकिन अगला आंसर क्या है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यस, ब्लू और royal blue ink gel pens can be used. इन्होंने कहीं भी Black Pen के बारे में बात नहीं की है, यानी कि इन्होंने ये तो नहीं बोला है कि Black Pen use नहीं कर सकते, लेकिन इन्होंने ऑप्शंस में Black Pen दिया भी नहीं है। इन्होंने बोला है कि हाँ आप Gell Pen use कर सकते हो, लेकिन ब्लू या फिर रॉयल ब्लू वाला ही। यानी अगर Black Pen use करना अलाउड होता तो शायद ये यहाँ पे लिख देते। पहली बात तो यहाँ पे ये लागू होती है। दूसरी बात, हमारे जो ऑफलाइन कोचिंग सेंटर है जिसका नाम ओएसआर अकेडमी है, वहां पे हमारे पास जो इंग्लिश वाली मैम काम करती हैं, जो बच्चों को पढ़ाती हैं, वो बोर्ड के पेपर को चेक करती हैं। मैंने आज सुबह आठ बज के पाँच मिनट पे उनको कॉल मिलाया। ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ आठ बज के चौदह मिनट पे। पहले मैंने उनको व्हाट्सएप पे मैसेज किया, उनका रिप्लाई नहीं आया क्योंकि वो स्कूल में थी, और आठ बज के पाँच मिनट पे मैंने उनको कॉल मिलाया इस डाउट को क्लियर करने के लिए, और उन्होंने मुझे साफ-साफ बोल दिया कि पेपर बच्चों को बोलिए कि Blue Pen से ही अटेम्प्ट करें, क्योंकि Black Pen को लेके हमारे पास एक तो कहीं भी CBSE ने लिखा नहीं है, और दूसरी बात जहां पे हमें डाउट है तो वहां पे Black Pen use करना क्यों है। अब आपके मन में एक सवाल उठेगा कि अगर Black Pen use नहीं कर सकते तो फिर पेपर को और अच्छा बेहतर कैसे बनाएं। तो आंसर है जहां पे भी आपको अंडरलाइन करना है यू कैन यूज पेंसिल, आप पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो भी वो भी कुछ लिखने के लिए नहीं, सिर्फ और सिर्फ अंडरलाइन करने के लिए। तो ये वीडियो का निचोड़ यहाँ पे ये है कि आपको Blue Pen use करना है। पहली बात तो कौन से बोर्ड में? आंसर है CBSE board में। अब अगर ICSE board की बात करें तो ICSE board में साफ-साफ लिखा हुआ है कि आप ब्लैक या ब्लू दोनों pen use कर सकते हैं। अब वो चाहे बॉल पेन हो चाहे फाउंटेन पेन हो, but you can use both black and blue pen, यानी वहां पर उन्होंने साफ-साफ मेंशन किया है, लेकिन CBSE ने ऐसा कुछ साफ-साफ मेंशन नहीं किया है। तो इसलिए ये बहुत बड़ी रिस्क लेने वाली बात होगी कि हम Black Pen use करें। तो मेरे अकॉर्डिंग मैंने जो जो 10-12 आर्टिकल्स पढ़े हैं सब में Blue Pen मेंशन्ड है, लेकिन ब्लैक नहीं, तो Black Pen को आपको अवॉइड करना है। तो मेरे हिसाब से ये बात क्लियर होती है। अगर आप ICSE board के हैं तो यू कैन यूज, बट अगर आप CBSE board के हैं तो आपको नहीं यूज करना। अब सेकंड सवाल आता है कि हमें Gell Pen इस्तेमाल करना चाहिए या Ball Pen इस्तेमाल करना चाहिए। ये मुझे लगता है एक बहुत बड़ी कॉमन सेंस है और यहाँ पे बहुत अच्छी साइंस भी बेस्ड है। आई होप आपको पता हो कि Gell Pen और Ball Pen की साइंस क्या होती है। Ball Pen के आगे एक बॉल होती है जो कि फ्रिक्शन की वजह से पेपर पे जब लिखते हैं तो वो बॉल मूव करती है, बॉल मूव करने की वजह से वो इंक पेपर पर छूटती रहती है। वहीं पे Gell Pen जो होते हैं उनको अगर आप एक Gell Pen में आगे एक छोटा सा होल होता है, पीछे जेल होता है जो धक्का मारता है इंक को आगे। जब आप किसी पेपर पे Gell Pen को रोके रखते हो तो नोटिस करना बहुत लंबे समय तक रोके रखोगे तो वो इंक एब्जॉर्ब करता रहेगा करता रहेगा, धब्बा बड़ा पड़ जाएगा। लेकिन Ball Pen में ऐसा नहीं होता है। तो अब आपको इतनी अकल होनी चाहिए कि हम अगर बोर्ड के पेपर में Gell Pen use करते हैं तो वो थोड़ा सा क्लमजी हो सकता है। ये वीडियो मैं आपको बोल रहा हूं एंड तक देखना, कहीं आधी वीडियो देख के आप गलत नॉलेज लेके चले जाओ, पूरी बात ध्यान सुनना। State Board में हमें नहीं पता होता है खासकर कि पेपर की क्वालिटी कैसे आएगी, तो वहां पे हमेशा रिकमेंड किया जाता है कि please use ball pen only, because अगर पेपर की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो Gell Pen बहुत दिक्कत कर सकता है। आपको पता है कैसे, अगर पेपर क्वालिटी लो है तो Gell Pen बहुत दिक्कत करेगा। सेकेंडली, अगर आप ICSE या cbse board के हैं तो बहुत बहुत अच्छे हद तक हम सबको पता है कि पेपर की क्वालिटी अच्छी होती है, तो पेपर क्वालिटी उतनी मैटर नहीं करती। लेकिन इमेजिन करो आप सोचते सोचते कुछ सोच रहे हो, लिख रहे हो और वहीं पे आप रुक गए, खासकर लेटर राइटिंग, अनसीन पैसेज वगैरह वगैरह में, तो वहां पे वो धब्बा छूटता है जेल pen में, थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। एक थॉट मेरे दिमाग में अपने स्कूल टाइम पे क्या आता था कि मान लो पेपर चेक करते हुए, जो कि एक अनसर्टेनिटी है, कुछ गड़बड़ी हो जाए, पसीना आ रहा हो टीचर के हाथ में, या कुछ पानी गिर जाए, कुछ छोटा मोटा चाय कॉफी गिर जाए, हो सकता है कि नहीं हो सकता, ये बहुत अनसर्टेन बात है लेकिन हो सकता है। इस केस में जेल pen आपकी शीट को खराब कर सकता है, बॉल पेन नहीं। अब निचोड़ क्या है, बात को ध्यान से सुनना। हाँ, अगर आपको जेल पेन से ही लिखने की आदत है तो अब आपको मजे नहीं लेने हैं, आप जेल पेन से ही पेपर दो, बिकॉज साफ साफ मेंशन है कि you can use gel pen. Gel pen को लेके कोई रुकावट नहीं है, कोई गाइडलाइंस नहीं है, तो you can use gel and ball. मैं तो बस आपको प्रेफरेंस बता रहा था कि क्या आप उसको ज्यादा प्रेफर करो, तो जेल पेन को आप थोड़ा अवॉइड करो। बट अगर आपको जेल पेन से ही लिखने की आदत है, जैसे बहुत सारे बच्चों को मैं देखता हूँ बहुत महंगे महंगे पेन से, जेल पेन से लिखने की आदत है, तो आपको अभी नहीं चेंज करना है वो। लेकिन अगर आप एक ऐसे बच्चे हैं जैसे कि मैं था, जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि पेन बॉल है या जेल है, तो आप बॉल पेन प्रेफर करना। बॉल पेन में आपकी शीट के खराब होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, इंक फैलने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। और आप सबको पता है जेल पेन में बहुत लीकेज वगैरह होती है, बॉल पेन में भी हो जाती है पेन से, लेकिन अच्छी quality of ball pen use करना सेफर रहता है। तो निचोड़ इस वीडियो का मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर आप CBSE board के तो please use blue pen only, for underlining you can use pencil, and ICSE board में you can use black and blue दोनों। लेकिन अगर पूरा पेपर आप ब्लू से कर रहे हो तो ब्लू से ही करिएगा, ब्लैक से कर रहे हो तो ब्लैक से ही करिएगा। And for highlighting you can use pencil. और अगर आप जेल पेन बॉल पेन दोनों यूज करते हैं तो प्रेफर कीजिए कि आप बॉल पेन लिखें। बॉल पेन से लिखने में आपको मैंने बताया रिस्क आपके शीट खराब होने के थोड़े से कम हो जाते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपके डाउट को क्लियर करेगी कि आपको ब्लू पेन ही <laughs> आप अच्छा आप देखो, अब सेफर बात क्या है कि हम कोई भी बोर्ड के बच्चे हों, हम ब्लू पेन यूज करें तो कितना सेफ है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है ब्लू पेन को लेके। और अंडरलाइन कर दो, पेपर प्रेजेंटेबल भी हो जाएगा। Thank you so much, thank you.